हेलो फ्रेंड्स, LearnComputer के एक नए एपिसोड में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अभी हमने हाल ही में इलेवेंथ क्लास की computer science को स्टार्ट किया था। उसका पहला चैप्टर जिसका नाम है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर, यानी कि कंप्यूटर का परिचय, तो उसको हम पढ़ रहे थे। और इस चैप्टर में हमने लगभग बहुत सारे टॉपिक्स पर बात कर ली है, जैसे कंप्यूटर क्या होता है, कंप्यूटर की परिभाषा, कंप्यूटर के प्रकार, कंप्यूटर की विशेषताएं, कंप्यूटर की कमियां। और दोस्तों, उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कंप्यूटर की पीढ़ियों के बारे में, यानी कि जनरेशन्स ऑफ कंप्यूटर। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कंप्यूटर की जनरेशन्स के बारे में। आपको पता होगा कंप्यूटर में पांच जनरेशन्स होते हैं, कंप्यूटर की पांच पीढ़ियाँ होती हैं। तो आज उन सब के बारे में जानने वाले हैं इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। नीचे लिखा है, सन 1944 में प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर एनिएक से कंप्यूटर के निर्माण में क्रांतिकारी बदलाव आया। दोस्तों, अभी कल के वीडियो में हमने बात करी थी एनिएक कंप्यूटर क्या होता है, कुछ ऐतिहासिक कंप्यूटरों के बारे में हमने बात करी थी। तो वहाँ पर हमने जाना था एनिएक कंप्यूटर क्या होता है। तो आपको पता है एनिएक पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था और उसका जब डेवलपमेंट हुआ, उसका जब विकास हुआ, तो उसका विकास होने के बाद उसमें कंप्यूटर के विकास में क्रांतिकारी बदलाव आया और इस बदलाव ने कंप्यूटर विकास को अस्थायी रूप से आधार प्रदान किया। और दोस्तों, एनिएक कंप्यूटर का निर्माण कंप्यूटर विकास को स्थायी रूप से आधार प्रदान करता है, यानी कि जो एनिएक कंप्यूटर था ये कंप्यूटर के डेवलपमेंट का एक बेस था। इसके बाद में लिखा है, उसी आधार से कंप्यूटर ने आज तक विभिन्न बदलावों के साथ यात्रा तय की। और दोस्तों, एनिएक कंप्यूटर का निर्माण कंप्यूटर विकास के लिए बहुत उपयोगी साबित हुआ और इसी के चलते कंप्यूटर के विकास के क्रम को पांच निम्नलिखित पीढ़ियों में विभाजित किया जाता है। और दोस्तों, इसके साथ में कंप्यूटर के विकास में आज तक बहुत सारे बदलाव किए गए, बहुत सारे विकास हुए, बहुत सारे डेवलपमेंट हुए, बहुत सारे चेंजेस हुए। जो कंप्यूटर का डेवलपमेंट है उसको पांच तरीके से पांच कैटेगरीज में या कहें तो पांच पीढ़ियों में डिवाइड किया गया है। तो चलिए जानते हैं कंप्यूटर की इन पीढ़ियों के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रथम पीढ़ी के बारे में। तो यहाँ पर लिखा है प्रथम पीढ़ी जो कंप्यूटर की है वो 1944 से उन्नीस सौ उनसठ तक चली है। यहाँ पर दोस्तों ये जो टाइम दिया गया है जो 1944 और उन्नीस सौ उनसठ है, ये अलग-अलग किताबों में अलग-अलग दिया रहता है, तो आपको कोई एक पता होना चाहिए। ये दोस्तों काफ़ी जगह आपको अलग-अलग लिखा मिल जाएगा, तो आपको इस पर ध्यान नहीं देना है। आपको ध्यान रखना है 1944 से उन्नीस सौ उनसठ, या दोस्तों कई किताबों में आपको 1946 से भी मिलता है। तो गाइस यहाँ पर लिखा है इस पीढ़ी का प्रारंभ 1944 से माना जाता है। सन 1944 से कंप्यूटर की प्रथम पीढ़ी का विकास हुआ ऐसा माना जाता है। कुछ विद्वान इसका प्रारंभ 1946 से भी मानते हैं और कुछ लोग इसका प्रारंभ सन 1946 से भी मानते हैं। तो यहाँ पर 1944 हो या फिर 1946, आपको घबराना नहीं है दोस्तों, दोनों के दोनों सही हैं। कई बुक्स में आपको 1944 मिल जाएगा, कई में आपको 1946 मिलता है। आगे लिखा है इस पीढ़ी का प्रथम कंप्यूटर एनिएक था। जो एनिएक कंप्यूटर था वो इस पीढ़ी का पहला कंप्यूटर था, पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था।
आगे लिखा है जिसमें vacuum tubes का प्रयोग किया गया था। और दोस्तों इस पीढ़ी के कंप्यूटर में यानी कि एनिएक कंप्यूटर में vacuum ट्यूब का इस्तेमाल किया गया था। यह एक इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था, जैसा कि आपको पता ही है एनिएक एक इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। उसके बाद लिखा है vacuum ट्यूब का आविष्कार सन 1904 में हुआ था। जो कंप्यूटर में vacuum ट्यूब का प्रयोग किया गया इनका आविष्कार 1904 में हुआ था। इस कंप्यूटर में लगभग 18,000 vacuum ट्यूब लगे थे। जो एनिएक कंप्यूटर था इस कंप्यूटर के अंदर लगभग 18,000 vacuum ट्यूब लगाए गए थे। और ये जो कंप्यूटर था यह लगभग 100 फुट लंबा, 10 फुट ऊंचा और तथा वजन में लगभग 30 टन था। ये दोस्तों जो एनिएक कंप्यूटर था ये 100 फुट लंबा था, 10 फुट ऊंचा था और वजन में लगभग ये 30 टन के बराबर था। आगे लिखा है इसमें लगभग 5000 स्विच लगे थे जिसको ऑन और ऑफ करके कंप्यूटर को चलाया और बंद किया जाता था। एनिएक कंप्यूटर के अंदर लगभग 5000 स्विच लगे थे जिनको ऑफ किया जाता था, ऑन किया जाता था कंप्यूटर को चालू और बंद करने के लिए। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं इस पीढ़ी की कुछ विशेषताओं के बारे में, तो चलिए जानते हैं। तो यहाँ पर लिखा है कि पहली विशेषता यह है कि कंप्यूटर में vacuum ट्यूब का प्रयोग हुआ। जो पहली पीढ़ी थी उसमें vacuum ट्यूब्स का इस्तेमाल किया गया। दूसरी विशेषता लिखी है कंप्यूटर पंच कार्ड पर आधारित थे। इस पीढ़ी में जो कंप्यूटर बनाए गए, जो कंप्यूटर था एनिएक, ये पंच कार्ड के बेसिस पर कार्य करता था। अगला लिखा है इस पीढ़ी का प्रमुख कंप्यूटर एनिएक था। और दोस्तों कंप्यूटर की पहली पीढ़ी का जो प्रमुख कंप्यूटर था वो एनिएक था। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। इसके बाद में बात करते हैं इसमें कुछ कमियों के बारे में कि प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में क्या कुछ कमियां थीं। तो यहाँ पर पहली कमी लिखी है कि कंप्यूटर में बहुत सारे vacuum ट्यूबों का प्रयोग। अब दोस्तों इस कंप्यूटर के अंदर 18,000 vacuum ट्यूबों का प्रयोग किया गया था। और दोस्तों जो vacuum ट्यूब होते हैं ये बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी का कंजप्शन करते हैं, यानी कि ऊर्जा की बहुत खपत करते हैं और ये बहुत जल्दी गर्म होने की वजह से ख़राब हो जाते हैं। इसीलिए प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में ये एक बहुत बड़ी कमी थी कि जो vacuum ट्यूब का इस्तेमाल किया जाता था वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाते थे और ये बहुत ज़्यादा एनर्जी को कंज्यूम करते थे। इसके बाद अगली कमी लिखी है कंप्यूटर में मशीनी भाषा में प्रोग्रामिंग। अब एनिएक कंप्यूटर के अंदर जो प्रोग्रामिंग करी जाती थी वो प्रोग्रामिंग मशीनी लैंग्वेज में होती थी। अब मशीनी लैंग्वेज जिसको हम लोग जीरो वन बोलते हैं, तो जीरो वन में प्रोग्रामिंग करना कितना कठिन होता है आप सोच सकते हैं। अगर आप कंप्यूटर के स्टूडेंट हैं तो आपको पता होगा जीरो और वन में प्रोग्रामिंग करना कितना कठिन होता है। इसके बाद आगे लिखा है कि आकार में ये कंप्यूटर बहुत बड़े होते थे। अब दोस्तों ये कंप्यूटर इतने बड़े होते थे, मैंने आपको बताया 100 फुट लंबा, 10 फुट ऊंचा और 30 टन तक का वजन। तो ऐसे कंप्यूटर्स को आप कहीं एक जगह से दूसरी जगह पर मूव नहीं कर सकते, रिप्लेस नहीं कर सकते। ये कंप्यूटर जहाँ पे रखे होंगे तो वहाँ से आप इनको हिला नहीं सकते। तो ये भी प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में एक बहुत बड़ी कमी थी। चलिए दोस्तों बात करते हैं दूसरी पीढ़ी के बारे में, कंप्यूटर की सेकंड जनरेशन के बारे में। तो इसकी जो टाइमिंग लिखी है वो है उन्नीस सौ उनसठ से 1965 तक। तो चलिए जानते हैं कंप्यूटर की द्वितीय पीढ़ी के बारे में।
तो दोस्तों यहाँ पर लिखा है सन उन्नीस सौ सैंतालीस में विलियम शॉकले ने ट्रांजिस्टर का आविष्कार किया। ट्रांजिस्टर वैक्यूम ट्यूब की अपेक्षा अधिक गति वाले और आकार में सूक्ष्म थे। तो गाइस सन उन्नीस सौ सैंतालीस में विलियम शॉकले जो एक कंप्यूटर साइंटिस्ट है, इन्होंने एक ट्रांजिस्टर का आविष्कार किया। ट्रांजिस्टर एक ऐसी डिवाइस थी जो कंप्यूटर में प्रयोग की जाती थी, इसका आविष्कार किया। ट्रांजिस्टर वैक्यूम ट्यूब की अपेक्षा जो ट्रांजिस्टर होते थे ये वैक्यूम ट्यूब के कंपैरिजन में अधिक हाई स्पीड वाले होते थे, यानी कि इनकी स्पीड बहुत तेज़ होती है और ये आकार में सूक्ष्म थे और आकार में ये बहुत छोटे होते थे। इस पीढ़ी के कंप्यूटर में ट्रांजिस्टरों का प्रयोग हुआ और इस पीढ़ी के अंदर जिन कंप्यूटरों का विकास हुआ उन कंप्यूटरों के अंदर वैक्यूम ट्यूब की जगह पर ट्रांजिस्टरों का प्रयोग किया गया और इसके प्रयोग से कंप्यूटरों का आकार बहुत छोटा हो गया। अब दोस्तों वैक्यूम ट्यूब अठारह हज़ार वैक्यूम ट्यूब लगाए जाते थे, उनकी जगह पर जब ट्रांजिस्टरों का प्रयोग किया गया तो ऐसे में कंप्यूटरों का आकार बहुत छोटा हो गया और उनके कार्य करने की क्षमता में भी बढ़ोतरी हुई और उनकी जो प्रोसेसिंग स्पीड थी, जो प्रोसेसिंग कैपेसिटी थी, उसमें भी बहुत सारा इंक्रीमेंट हुआ। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इस पीढ़ी की विशेषताओं के बारे में। तो गाइस इस पीढ़ी के अंदर बहुत सारी विशेषताएं थी जो कि हमारी प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों में नहीं थी, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो यहाँ पर पहली विशेषता लिखी है कि वैक्यूम ट्यूब के स्थान पर ट्रांजिस्टरों का प्रयोग। अब दोस्तों जब वैक्यूम ट्यूब के स्थान पर ट्रांजिस्टरों का प्रयोग किया गया तो ऐसे में कंप्यूटरों का आकार बहुत छोटा हो गया। अगली विशेषता है कि कंप्यूटर में स्टोरेज डिवाइस, प्रिंटर और ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर होते थे उनमें डेटा को स्टोर करने के लिए वैक्यूम ट्यूब्स का इस्तेमाल किया जाता था और इस पीढ़ी के कंप्यूटर में स्टोरेज डिवाइसेस, इसके अलावा कुछ प्रिंटर और ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग किया जाने लगा। इसके बाद दोस्तों अगली विशेषता लिखी है कोबोल व फोर्ट्रान जैसी उच्च स्तरीय भाषाओं का प्रयोग। अब दोस्तों जो पहली पीढ़ी के कंप्यूटर थे उसमें मशीनी लैंग्वेजेस में प्रोग्रामिंग करी जाती थी, लेकिन इस पीढ़ी के कंप्यूटर में कोबोल और फोर्ट्रान जैसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस का इस्तेमाल किया गया प्रोग्रामिंग करने के लिए, क्योंकि दोस्तों मशीनी भाषा में प्रोग्रामिंग करना बहुत कठिन होता है और इस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में प्रोग्रामिंग करना थोड़ा आसान होता है। इसके बाद दोस्तों अगली विशेषता लिखी है कि ऊर्जा की बचत और स्थान की बचत। अब दोस्तों ऊर्जा की बचत इसलिए होती है क्योंकि वैक्यूम ट्यूब बहुत ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करते थे, लेकिन दोस्तों जो ट्रांजिस्टर होते हैं वो आकार में बहुत छोटे होते हैं, इसलिए उनके अंदर पावर कंजप्शन भी बहुत कम होता था, ऊर्जा की खपत कम होती थी। और दोस्तों जो वैक्यूम ट्यूब होते थे वो एक कंप्यूटर में अठारह हज़ार तक लगे होते थे, तो इस वजह से बहुत सारा आकार भी घेरते थे। लेकिन जो ट्रांजिस्टरों का प्रयोग हुआ तो ऐसे में स्थान की बहुत बचत हुई, कंप्यूटरों का आकार बहुत छोटा हो गया, इसलिए कंप्यूटर बहुत छोटे-छोटे हो गए। तो दोस्तों वैक्यूम ट्यूब की जगह पर जब ट्रांजिस्टरों का इस्तेमाल हुआ तो ऐसे में कंप्यूटरों का आकार बहुत छोटा हो गया और आकार छोटा हो जाने की वजह से स्थान की भी बचत हुई, बहुत सारी जगह खाली हो गई। इसके बाद अगली विशेषता लिखी कि कंप्यूटरों का आकार प्रथम पीढ़ी की अपेक्षाकृत कम हुआ क्योंकि एक ट्रांजिस्टर की क्षमता सैकड़ों वैक्यूम ट्यूब्स के बराबर थी।
अतः एक ट्रांजिस्टर का प्रयोग कर सैकड़ों वैक्यूम ट्यूब्स हटाए गए। तो दोस्तों, जैसा मैंने आपको ऊपर बताया कि कंप्यूटर में जब वैक्यूम ट्यूब्स का इस्तेमाल किया जाता था तो वो बहुत सारी जगह घेरते थे और दोस्तों ऐसे में वो कंप्यूटर का आकार भी बहुत बड़ा होता था। लेकिन दोस्तों जब कंप्यूटर में ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल किया गया तो जो ट्रांजिस्टर थी ये एक ट्रांजिस्टर सैकड़ों वैक्यूम ट्यूब्स के बराबर थी। तो ऐसे में बहुत कम मात्रा में ट्रांजिस्टरों का इस्तेमाल किया गया, अठारह हज़ार वैक्यूम ट्यूब्स को हटा दिया गया और ट्रांजिस्टरों का प्रयोग कर दिया गया। तो ऐसे में कंप्यूटरों का आकार भी छोटा हो गया और कंप्यूटर कम ऊर्जा की खपत भी करने लगे। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं इस पीढ़ी के कुछ प्रमुख कंप्यूटर्स के बारे में। तो यहाँ पर इस पीढ़ी के प्रमुख कंप्यूटर में आई बी एम सोलह सौ बीस, आई बी एम सात हज़ार चौरानवे, सी डी सी एक हज़ार छः सौ चार, इसके अलावा सी डी सी तीन हज़ार छः सौ और यूनिवैक एक हज़ार एक सौ आठ, ये कुछ प्रमुख कंप्यूटर थे इस पीढ़ी के। तो इनके नाम आपको याद होने चाहिए, कई बार एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है। तो दोस्तों बात करते हैं तीसरी पीढ़ी के बारे में, थर्ड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर के बारे में। तो तीसरी पीढ़ी की जो समय सीमा थी वो थी उन्नीस सौ पैंसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर तक। तो चलिए जानते हैं आगे इस पीढ़ी के बारे में। यहाँ पर लिखा है, इस पीढ़ी में पहुंचकर पता चला कि कंप्यूटरों का आविष्कार संपूर्ण विश्व के लिए क्रांतिकारी कदम था। इस पीढ़ी में जाने के बाद पता चला कि कंप्यूटरों का जो विकास हो रहा था वो संपूर्ण विश्व के लिए, पूरी दुनिया के लिए एक क्रांतिकारी कदम था। ऐसा इसलिए क्योंकि दोस्तों इस पीढ़ी के अंदर जिस डिवाइस का इस्तेमाल किया गया कंप्यूटरों में, तो उस डिवाइस ने कंप्यूटर के विकास में क्रांतिकारी बदलाव ला दिया। तो गाइस यहाँ पर लिखा है, सन उन्नीस सौ अट्ठावन में टेक्सास इंस्ट्रूमेंट कंपनी के इंजीनियर जैक किल्बी ने छोटी सिलिकॉन धातु की बनी चिप का आविष्कार किया, जिसे आईसी अर्थात एकीकृत सर्किट का नाम दिया गया। तो दोस्तों इसमें क्या हुआ था, सन उन्नीस सौ अट्ठावन में टेक्सास इंस्ट्रूमेंट कंपनी एक कंपनी थी, इसके एक इंजीनियर जिनका नाम था जैक किल्बी, इन्होंने एक छोटी सी सिलिकॉन धातु से बनी एक चिप का आविष्कार किया और उस चिप को आईसी कहते हैं। आईसी का पूरा नाम होता है एकीकृत सर्किट, हिंदी में बोलते हैं एकीकृत सर्किट और अंग्रेजी में बोलते हैं इंटीग्रेटेड सर्किट। तो आईसी का पूरा नाम होता है इंटीग्रेटेड सर्किट। तो उसका आविष्कार किया। वो दोस्तों जो आईसी थी वो सिलिकॉन धातु से बनी थी, सिलिकॉन से बनी थी। इस पीढ़ी के कंप्यूटर में ट्रांजिस्टरों के स्थान पर आईसी का प्रयोग हुआ और इसके प्रयोग से कंप्यूटरों का आकार बहुत ही छोटा हो गया और कंप्यूटरों को एक कमरे में रखा जाने लगा। तो कैसे इस पीढ़ी के कंप्यूटर में ट्रांजिस्टरों को हटाकर उसकी जगह पर आईसी का इस्तेमाल किया गया और इसका प्रयोग करने से इसके जो कंप्यूटर होते थे उन कंप्यूटरों का आकार इतना छोटा हो गया कि वो कंप्यूटर एक कमरे के अंदर आसानी से आ सकते थे, यानी कि कंप्यूटरों का आकार एक कमरे के बराबर हो गया कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी में। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस पीढ़ी की कुछ विशेषताओं के बारे में। तो गाइस यहाँ पर लिखा है, इसकी पहली विशेषता यह है कि ट्रांजिस्टरों के स्थान पर आईसीज का प्रयोग किया गया। जो ट्रांजिस्टर होते थे उनकी जगह पर आईसी यानी कि इंटीग्रेटेड सर्किट्स का इस्तेमाल किया जाने लगा। अगली है उच्च स्तरीय भाषाओं का बृहद स्तर पर प्रयोग। जो हाई लेवल लैंग्वेजेस होती हैं जैसे सी है, सी प्लस प्लस है, जावा है, एच टी एम एल है, पाइथन है, इन प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस का बृहद स्तर पर यानी कि बहुत ज़्यादा हाई लेवल पर इनका इस्तेमाल किया जाने लगा।
अगला है कंप्यूटरों का आकार अत्यधिक छोटा व वजन में हल्के। अब जो कंप्यूटर होते थे वो आकार में बहुत छोटे हो गए और वजन में बहुत हल्के हो गए। अगली विशेषता लिखिए स्टोरेज के लिए मैग्नेटिक डिस्क का प्रयोग। अब डेटा को स्टोर करने के लिए इसमें मैग्नेटिक डिस्क का इस्तेमाल किया जाने लगा। मैग्नेटिक डिस्क के अंदर डेटा को स्टोर किया जाने लगा। आगे लिखा है अधिक शक्तिशाली और विश्वसनीय। अब जो कंप्यूटर होते थे वो काफ़ी पावरफुल होते थे और रिलायबल भी होते थे, उन पर विश्वास कर सकते थे, उनकी प्रोसेसिंग पर, उनके कैलकुलेशंस पर हम लोग विश्वास कर सकते थे। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं इस पीढ़ी के कुछ प्रमुख कंप्यूटर्स के बारे में। तो गाइस यहाँ पर इसका प्रमुख कंप्यूटर जो है वो आई बी एम तीन सौ साठ सीरीज, ये पूरी कंप्यूटर की सीरीज है। इस सीरीज़ में काफ़ी सारे कंप्यूटर्स हैं। इसके अलावा हनीवेल सिक्स थाउजेंड सीरीज़, ये भी एक कंप्यूटर की सीरीज़ है। इसके अलावा पी डी पी, ये कंप्यूटर का नाम है, इसका पूरा नाम है पर्सनल डेटा प्रोसेसर। इसके अलावा टी डी सी तीन सौ सोलह। तो दोस्तों कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी के ये कुछ प्रमुख कंप्यूटर थे, इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो गाइस इसके बाद बात करते हैं चतुर्थ पीढ़ी के बारे में, यानी कि फोर्थ जनरेशन ऑफ कंप्यूटर के बारे में। तो इसकी जो टाइमिंग थी वो थी उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक, यानी कि ये जो ड्यूरेशन है उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक की, इस ड्यूरेशन को कंप्यूटर की फोर्थ जनरेशन, कंप्यूटर की चतुर्थ पीढ़ी कहा जाता है। यहाँ पर लिखा है इस पीढ़ी में आईसी को और अधिक विकसित करके एक बृहद लार्ज एकीकृत परिपथ बनाया गया, जिसे हम वी एल एस I C के नाम से जानते हैं। अब दोस्तों इस पीढ़ी के अंदर क्या हुआ, जो आईसी थी, इंटीग्रेटेड सर्किट था, उसको उसके अंदर और ज़्यादा डेवलपमेंट किए गए और ज़्यादा उसको विकास किया गया और उसी सर्किट से एक नया सर्किट डिजाइन किया गया जिसका नाम था वी एल एस I, यानी कि very large scale integrated circuits. तो दोस्तों इस पीढ़ी में आईसी की जगह पर वी एल एस I का इस्तेमाल किया गया। वी एल एस I का पूरा नाम होता है very large scale integrated circuits. चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और जानते हैं इस पीढ़ी के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा है इसमें तीन लाख ट्रांजिस्टर के बराबर का परिपथ एक चौथाई भाग में आ गया, जिसके चलते पूरा परिपथ सीपीयू चिप में आ गया, जिसे माइक्रो प्रोसेसर और इनके उपयोग करने वाले कंप्यूटरों को माइक्रो कंप्यूटर कहा गया। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा है जो V L S I chip का आविष्कार किया गया इस जनरेशन के अंदर, तो उस चिप के एक चौथाई भाग में, वन फोर्थ पार्ट में तीन लाख ट्रांजिस्टरों के बराबर का एक सर्किट आ गया, यानी कि वन फोर्थ पार्ट में ही तीन लाख ट्रांजिस्टरों के बराबर का सर्किट आ गया। और इसका ही विकास करने से, इसका इस्तेमाल करने से जो पूरा का पूरा सर्किट था वो एक सीपीयू चिप में आ गया, मतलब एक चिप में पूरा का पूरा सर्किट आ गया और उस चिप को हम सीपीयू बोलते हैं या उसे माइक्रो प्रोसेसर के नाम से भी जानते हैं। और इस माइक्रो प्रोसेसर चिप को जिस कंप्यूटर में प्रयोग किया गया उस कंप्यूटर को हम माइक्रो कंप्यूटर के नाम से जानते हैं या उसे माइक्रो कंप्यूटर का नाम दिया गया। आगे लिखा है और वी एल एस I के प्रयोग से कंप्यूटरों का आकार अत्यधिक छोटा हो गया। जो वी एल एस I circuit था इसका इस्तेमाल करने से कंप्यूटरों का साइज बहुत छोटा हो गया, जिसके चलते कंप्यूटरों की कीमतों में आश्चर्यजनक कमी आ गई। और जब वी एल एस I का इस्तेमाल कंप्यूटरों में होने लगा तो कंप्यूटरों की जो कीमत थी, जो वैल्यू थी, उसमें बहुत कमी आ गई। यानी कि पहले कंप्यूटर बहुत महंगे होते थे और कीमत कम होने के कारण साधारण इंसान भी कंप्यूटर खरीदने लगा और इनकी कीमत इतनी कम हो गई कि नॉर्मल इंसान भी कंप्यूटर खरीद कर उसका इस्तेमाल कर सकता है।
तो आप सोच सकते हैं कि वीएलएसआई का इस्तेमाल कंप्यूटर के विकास में कितना उपयोगी साबित होता है। चलिए दोस्तों बात करते हैं इसकी कुछ विशेषताओं के बारे में। तो गाइस यहाँ पर पहली विशेषता लिखी है कि कंप्यूटर में आईसी के स्थान पर वीएलएसआई का प्रयोग हुआ। जो इस पीढ़ी के कंप्यूटर थे उनमें आईसी को निकालकर वहाँ पर वीएलएसआई का इस्तेमाल किया गया। आगे लिखा है आकार में छोटे, वजन में हल्के और अधिक गतिशील। इस इस पीढ़ी के जो कंप्यूटर थे वो आकार में बहुत छोटे थे, साइज में बहुत छोटे थे और वज़न में बहुत हल्के थे और अधिक गतिशील थे वो, और उनकी जो प्रोसेसिंग स्पीड थी वो बहुत ज़्यादा थी, हाई स्पीड वाले कंप्यूटर थे। और इसके अलावा C, C plus plus, database management जैसी उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषाओं का प्रयोग और इस कंप्यूटर में प्रोग्रामिंग करने के लिए C language, C plus plus language और डेटाबेस मैनेजमेंट जैसी लैंग्वेजेस का इस्तेमाल किया जाने लगा। इसके अलावा यहाँ पर लिखा है time sharing, real time network जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम का उपयोग। और इस पीढ़ी के कंप्यूटर में टाइम शेयरिंग, इसके अलावा रियल टाइम और नेटवर्क जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम्स का इस्तेमाल किया जाने लगा। इसके अलावा अधिक विश्वसनीय व कम कीमत के कारण साधारण व्यक्ति के लिए खरीदने में सक्षम हो गए। अब दोस्तों ये जो कंप्यूटर थे ये अधिक रिलायबल हो गए और ये कम कीमत होने के कारण इनको कोई नॉर्मल इंसान आसानी से खरीद सकता था और उसका इस्तेमाल कर सकता था। और आगे लिखा है एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में आसान हुए। अब दोस्तों ये कंप्यूटर इतने छोटे हो गए कि इनको आप आसानी से एक जगह से दूसरी जगह पर आसानी से ले जा सकते थे, इसको एक जगह से दूसरी जगह पर मूव कर सकते थे। इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं इस पीढ़ी के कुछ प्रमुख कंप्यूटर्स के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर प्रमुख कंप्यूटर में जो डेक टेन है, इसके अलावा स्टार वन थाउजेंड है, पी डी पी इलेवन है, क्रेवन है, इसके अलावा क्रे एक्स एम पी है। तो दोस्तों ये जो कंप्यूटर हैं ये इस पीढ़ी के प्रमुख कंप्यूटर में आते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं कंप्यूटर की पांचवी पीढ़ी, लास्ट पीढ़ी के बारे में, यानी कि फिफ्थ जनरेशन ऑफ कंप्यूटर के बारे में। तो गाइस यहाँ पर लिखा है इस पीढ़ी में वर्तमान व भविष्य के कंप्यूटर आते हैं। अब दोस्तों आज की डेट में जो कंप्यूटर आप लोग यूज़ करते हैं वो फिफ्थ पीढ़ी के कंप्यूटर हैं, या आगे फ्यूचर में जो कंप्यूटर आपको देखने को मिलेंगे वो सभी फिफ्थ जनरेशन के कंप्यूटर्स में आते हैं। और दोस्तों अगर बात करें फिफ्थ जनरेशन की ड्यूरेशन के बारे में तो दोस्तों 1980 से अब तक की जो ड्यूरेशन है उसे हम फिफ्थ पीढ़ी के कंप्यूटरों में मानते हैं, यानी कि 1980 से अब तक जो कंप्यूटर बने हैं वो फिफ्थ पीढ़ी के कंप्यूटर कहलाते हैं। आगे लिखा है और इसमें वीएलएसआई के स्थान पर यूएलएसआई अर्थात अल्ट्रा लार्ज स्केल सर्किट्स का इस्तेमाल किया गया और इसमें एक ही चिप पर करोड़ों कंपोनेंट लगाए गए, जिसके कारण इनकी गति चतुर्थ पीढ़ी की अपेक्षा में अत्यधिक तीव्र हो गई। अब दोस्तों जो यूएलएसआई होती है इसमें एक ही चिप पर करोड़ों कंपोनेंट लगे होते हैं, करोड़ों छोटे-छोटे ट्रांजिस्टर वगैरह लगे होते हैं, आईसीज लगी होती हैं और इनका प्रयोग करने से जो चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटर होते थे उनकी कंपैरिजन में ये कंप्यूटर अत्यधिक पावरफुल हाई स्पीड वाले हो गए, इनकी प्रोसेसिंग स्पीड काफ़ी बढ़ गई और विद्युत का व्यय भी कम हो गया और ये जो इलेक्ट्रिसिटी का कंजप्शन करते हैं, पावर कंजप्शन जो था इनका, वो भी काफ़ी कम हो गया और धीरे-धीरे इनका आकार अत्यधिक छोटा होता गया।
अब दोस्तों इनका जो आकार था वो इतना छोटा हो गया कि ये एक हथेली में भी आ सकते थे, यानी कि आप अपनी हथेली पर कंप्यूटर को रखकर उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका जीता जाता एग्जाम्पल हमारा स्मार्टफोन। स्मार्टफोन एक ऐसा कंप्यूटर है जिसको आप अपनी हथेली में रख करके उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको समझ आ रहा होगा। चलिए दोस्तों इसके बाद बात करते हैं कंप्यूटर की विशेषताओं के बारे में। तो यहाँ पर लिखा है कंप्यूटर में वी एल एस I की जगह यू एल एस I का प्रयोग। जो कंप्यूटर होते थे उनमें वी एल एस I की जगह यू एल एस I का प्रयोग किया गया। उच्च स्तरीय भाषाओं के साथ जी यू आई का प्रयोग। अब दोस्तों प्रोग्रामिंग करने के लिए हाई लेवल लैंग्वेजेस का इस्तेमाल तो किया गया और इसके साथ में जी यू आई यानी कि ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, इसका भी इस्तेमाल किया जाने लगा। कंप्यूटर में जी you I interface आपको देखने को मिलता है, यानी कि आपको स्क्रीन पर सारे आइकन्स वगैरह दिखाई देते हैं। तो इसका इस्तेमाल कंप्यूटर के लिए बहुत अच्छा साबित हुआ। इसके बाद आगे लिखा है आकार में इतने छोटे कि हथेली पर भी आ जाएं। और दोस्तों इस पीढ़ी के कंप्यूटर आकार में इतने छोटे होते थे कि ये हथेली पर आसानी से आ जाते हैं। इसके अलावा मेमोरी का अत्यधिक विस्तार हुआ। अब कंप्यूटर में डेटा स्टोरेज के लिए, कंप्यूटर में डेटा को स्टोर करने के लिए मेमोरी का बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट किया गया। इसमें बहुत सारी मेमोरी होती थी या कहें तो इसमें बहुत सारी स्टोरेज होती थी। इसके अलावा एआई अर्थात कृत्रिम बुद्धिमत्ता का उपयोग किया गया और इसके साथ में इसमें एआई अर्थात आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया गया। इन कंप्यूटर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया गया और इसकी सहायता से रोबोट्स वगैरह बनाए जाते हैं, या फिर आपने देखा होगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से आजकल बहुत मॉडर्न कंप्यूटर आते हैं। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं इस पीढ़ी के कुछ प्रमुख कंप्यूटर्स के बारे में। तो जैसे डेस्कटॉप है, लैपटॉप है, नोटबुक है, टैबलेट है, स्मार्टफोन्स हैं, ये सारे जो कंप्यूटर हैं ये सारे फिफ्थ पीढ़ी के अंतर्गत आते हैं, पाँचवीं पीढ़ी के कंप्यूटरों में आते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हम कंप्यूटर की पीढ़ियों को एक्सप्लेन कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कंप्यूटर की पीढ़ियाँ क्या होती हैं, इनके पांचों प्रकार के बारे में और सभी की विशेषताएं, सभी के प्रमुख कंप्यूटर्स के बारे में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मन में कोई सवाल है तो कमेंट कर दीजिए और ऐसे और ज़्यादा वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार।